आज हम बात करने वाले हैं दो फेरोस एट एलेक्सजंडिया के बारे में प्राचीन विश्व के साथ अजूबों में से एक एलेक्सजंडिया का फेरोस यानि की अब लाइट हाउस वास्तों सिर्फ लालिट्या के अलावा किवल एक का वैवारी कुपयोग था नाविकों के लिए इसने महान हार्बर के लिए एक सुरक्षित वापसी सुनिश्जित की आर्कीटेक्ट के लिए इसका मतलब और भी अधिक था ये पृत्वी पर सबसे उंची इमारत थी फासों की कहानी 332 इर्शापुरों में मैसेडोनियन विजेता सिकंदर महान द्वारा एलेक्जेंडिया सहर की स्थापना के साथ सुरू होती है 323 इर्शापुरों में सिकंदर की मृत्ति हो गई सहर था टॉलेमी सौटर के नए सासक टॉलेमी सौटर द्वारा पुरा किया गया ये सहर शमृत बन गया सहर को व्यापार जहा जोगो अपने बंदर गाह में मार्टर्शन करने के लिए एक तंत्र की आवशक्ता थी टॉलेमी ने 290 इर्शापुरों में प्रकास्थम का निर्मान शुरू किया प्रकास्थम फार्श द्रिपर बनाय गया था ये 20 सालों में पुरा हुआ और दुनिया का प्रकास्थम था ये महान पिरामीड के अफ़ात के साथ सबसे उंची इमारत पी थी अतिकंच खातों से संकीत मिलता है कि ये कई अन्य प्राचिन इमारत की तरह भुकम का सिकार था ये 1500 सालों तक रहा लेकिन 365 और 1303 इश्वी में चटके से सतिग्रस हो गया रिपोर्ट बता दिया कि ये 1326 में अंतिम पतन हुआ था ये सहर 1994 में उराता त्विक्स कुबा गोता खरो द्वारा पता लगाया था मकदुनियाई विजेता एलेक्सेंडर दे ग्रेट के नाम पर 17 सहर थे उनमें से अधिकांच कायब हो गये लेकिन मिश्टर में एलेक्सेंडिया सद्यों तक पनपा और आज भी जारी है प्रकास्थम हार्स त्रिपर बनाए गया था प्रास्थ, फ्रेंच, इतल्वी, स्पैनिस और रूमानियाई फासाओं में लाइट आओ सब्दा बन गया आपको उमारी वीडियो पसंद आयो तो लाइक, शेर और सब्स्क्राइब जरूर करें